दोस्तों, ये मूंग की टुकड़े वाली दाल देख रहे हैं ना आप, आपका मूड ख़राब हो गया होगा कि खिचड़ी बनेगी नहीं। हम बना रहे हैं दाल, बहुत अच्छी बनती है दाल। आप मूंग धुली बनाते हैं ना, आपको अच्छी लगती है, लेकिन ये मूंग छिलके वाली इस तरह से बनाएँगे ना टुकड़े वाली दाल, ये आपकी फेवरेट दाल बनेगी, ये मैं शर्त लगा सकती हूँ, इतनी टेस्टी बनती है, आसानी से बनती है और आप आज बना लेंगे तो बार बार ज़रूर बनाएँगे। तो इसके लिए लेते हैं मूंग धुली दाल, ये टुकड़े वाली दाल है, इसमें छिलका भी है, छिलके के साथ ही ज़्यादा स्वाद बनती है। इसे भिगोने की ज़रूरत नहीं है, बस अच्छे से धो लीजिए। उसके बाद डाल दीजिए प्रेशर कुकर में और इसे पानी डालकर पकाने वाले हैं। पकाते टाइम हम इसमें डालेंगे जैसे एक कप दाल में चार कप पानी और थोड़ा सा नमक, बस मिक्स कीजिए। प्रेशर कुकर का लगाइए ढक्कन और इसे पका लीजिए। तो आपने क्या करना है, ढक्कन लगाइए, आंच को तेज़ रखिए और जब तेज़ आंच पर पहली सीटी आती है कुकर की तो आँच को कम कर दीजिए और 10 मिनट तक इसे कम आँच पर पका लीजिए। और 10 मिनट में हमारी दाल बहुत अच्छे से गल जाएगी। अगर बाई चांस नहीं गली तो थोड़ा और दो मिनट और पका लीजिए, नहीं तो तड़का मिलाने के बाद भी आप पका सकते हैं। देखिए दाल बहुत अच्छे से पक गई है। अब ये दिखने में इतनी लाजवाब नहीं लग रही है ना, तड़का लगेगा इतनी सुंदर हो जाएगी, बार बार बनेगी। अब कढ़ाई में डाला है देसी घी, मैं देसी घी में तड़का लगा रही हूँ, आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें डाली सबसे पहले जीरा, आप एक चम्मच छोटा जीरा मिलाइए, दो चुटकी हींग मिलाइए, बस यही मिलाना है और कुछ नहीं ऐड करना, हमें तेज़पत्ता वगैरह कुछ नहीं चाहिए। इसे बस दो मिनट पकाइए और इसमें बारीक कटे प्याज, मैंने दो छोटे छोटे प्याज बारीक काट लिए, थोड़ा सा अदरक थोड़ा सा लहसुन डाला है और बस इसे अपने पकाना है। अब अपने तड़का तब तक पकाना है जब तक कि इसके किनारे हल्के हल्के सुनहरे ना हो जाएं। दाल में तड़के का स्वाद ही दाल का स्वाद बढ़ा देता है। तो देखिए तड़का मैं पका रही हूँ और ये देख सकते हैं आप हल्का हल्का ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। तब तो थोड़े सूखे मसाले जो मुझे मिलाने हैं ना, यही वक्त है मैं मिला दूँ। तो सबसे पहले मैं कसूरी मेथी मिला रही हूँ, एक चम्मच आप कसूरी मेथी मिलाइए, दाल का स्वाद और महक बहुत अच्छी हो जाएगी। और साथ ही आप एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर मिला दीजिए। बस ये दो मसाले और नमक मिर्च हल्दी पड़ेगी, इसके अलावा हम इसमें कुछ नहीं मिलाने वाले हैं। अब मैं इसमें मिला रही हूँ टमाटर बारीक कटे, तो दो छोटे टमाटर लीजिए, इन्हें बारीक काट के ऐड कर दीजिए। आप चाहें तो पीस कर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दाल में जब भी हम तड़का लगाएं तो कटी हुई सब्जियों का जो तड़का रहता है वो ज़्यादा अच्छा स्वाद देता है। नमक मिलाएंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ ही मिला रहे थोड़ी सी लाल मिर्च, क्योंकि नमक मिलाएंगे तो टमाटर जो है जल्दी गल जाते हैं, अच्छे से हमारा तड़का पक जाएगा। अब मैं इसमें हल्दी मिला रही हूँ, इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी मिलाइए। और टोटल हमने तड़के को पाँच मिनट पकाना है ताकि हमारे टमाटरों का जो कच्चापन है अच्छे से निकल जाए, सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि दाल तो हमारी कुकड है ना, हमने उसे तो और पकाना नहीं है। तो तड़का जब आपका अच्छे से पक जाए, अच्छे से घी छोड़ दे, तो इसमें पाँच से सात मिनट लग सकते हैं। मीडियम फ्लेम पर कीजिए।
और ये देखिए हमारा तड़का पक गया और मैंने दाल मिला दी। अभी आप दाल देखिए, जैसे तड़का लगेगा दाल का होगा एक श्रृंगार और दाल हो जाएगी बढ़िया खाने के लिए एकदम तैयार। तो इसे मिक्स कर लेते हैं। इसे जैसे जैसे मिक्स करेंगे तो आप देखेंगे दाल थोड़ी गाढ़ी लग रही है, तो आप इसमें आपको दाल कितनी पतली या गाढ़ी अच्छी लगती है अकॉर्डिंगली पानी मिलाइए। तो थोड़ी सी गाढ़ी है तो इसमें पानी मिला देती हूँ और इसे मिक्स करती हूँ और हल्का सा बॉयल तो दिलाना पड़ेगा ना, क्योंकि हमने अभी पानी मिलाया है। बॉयल दिलाइए, थोड़ा सा हरा धनिया डालिए और बस गैस को कर दीजिए बंद। देखिए हमने हरा धनिया खूब सारा डाल दिया, इससे स्वाद भी बढ़ेगा और दिखने में भी दाल हमारी बहुत अच्छी लगेगी। ये देखिए मैंने अब गैस को कर दिया है बंद। दाल हमारी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है और इतनी सिंपल है और खाने में सच बताऊँ बहुत ही लजीज होती है दाल, बहुत टेस्टी होती है, लेकिन पता नहीं क्यों लोग अंडर एस्टिमेट करते हैं इसे। इसे सर्व कीजिए गर्मा गर्म और बढ़िया सी दाल को मैंने सर्व कर दिया, ऊपर डाल दिया देसी घी। जब भी दाल सर्व करें देसी घी डाल दें तो और मज़ा आ जाता है खाने में।
दोबारा तड़का लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, दाल यूँ ही मज़े ले लेके खाइएगा, चावल के साथ खाइए या फिर रोटी के साथ, जैसे आपको अच्छा लगे।
तो इस उम्मीद के साथ आप ये Recipe जल्दी ट्राई करेंगे। मैं चलती हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।